संकेट कश्यप और आग बात करने जा रहा हूँ एरपौर्ट्स टू के बारे में बैसिकली तीन वारलेस ऐरफोन्स आते हैं लाकि एरपौर्ट्स डू और एरपौर्समैक्स को मैं इसमें कंसीडर नहीं करूंगा क्योंकि कि Airpods Max headset है और बहुत ज्यादा महंगे हैं अगर मैं बात करूँ wireless earphones के तो वो यह तीन ही है तो जो सबसे सस्ते हैं यह काफी टाइम से यूज कर रहा हूं लग बग तीन साल से ज्यादा हो चुक है हैं तो लोग इने बहुत पसंद करते हैं तो लोग मुझे कमेंड में बहुत साथ पूछे थे कि Airpods 2 2024 में लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए क्यूंकि मैं इसके अल्रेडी रिव्यूस बना चुका हूं 2021 में 2022 में 2023 में लेने चाहिए तो मैंने सब्सक्राइब तो मैं आप 2024 में इसके बारे में डिसकस कर लिया इनकी sound quality है काफी बढ़िया है मैं यह नहीं कहूंगा इसके अंदर heavy bass है लेकिन most of the time यह बहुत अच्छा sound करते हैं और इनकी battery life वी awesome है और almost हर किसी के कान में easily fit हो जाते हैं वहना आप कुछ additional tips लेके इसे असानी से fit कर सकते हो तो overall तो easy recommend है लेकिन वह के सिर्फ तब तक बनत है था nothing क्याती है कि यह stick वो मुझे हर मामले में Airpods 2 से better लगे मतलब मुझे उनकी sound quality ले लीजिए चाहिए उनका comfort ले लीजिए और उसके features ले लीजिए इससे काफी बढ़िया है लेकिन फिर भी कुछ लोग जो Apple user है वो चाहते हैं कि वह Apple ecosystem में रहें और Apple की ही use करें तो अगर आपको इस तरह के useful videos और अच्छे वीडियो से देखना पसंद है तो चैनल को subscribe कर देजिए वीडियो को like कर देजिए ताकि जब भी मैं अच्छी वीडियो डालू आपको पतास लजाए और ये वीडियो भी promote हो सके तो खेर अब हम इसके बारे में detail में बात करेंगे ल कि sound काफी balance है तो मैं लंबे time के लिए सुन पाता हूं क्योंकि Airpods Pro में काफी बेस महसूस होता है मतलब मुझे असा लगता है कि अगर Airpods Pro 2 एक jeans है तो यह मेरा pajama या shorts लगा लिए जिसे में हर time पहन सकता हूं तो इस मामले में यह मुझे काफी गजब के लगते हैं तो अग Airpods होने के बाद भी मैंने यह रख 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 हैं और इमने बहुत ज्यादा यूज़ करता हूं अगर आपका अब इसे मन कर गया है खरीदने का किसे खरीद लेते हैं जैसे मैं नहीं होगा तो आप description में दिए गए लिंक से जाके खरीद लेना ताकि आपको बैस पर मिल सब क आपको स्क्रीन पर मोट हो सब्सक्राइब करें ना तो अब इसके बारे में बात करते हैं तो मैं कुछ categories के basis पर इन्हें जज़ करूंगा जो इस समय आपको screen पर डिस्प्ले हो रहेगी like sound qualities की इसके comfort के बारे में बात करूंगा battery life के बारे में बात करूंगा और कुछ additional features के ब है वह value for money लगता भी है आपको use करने मज़ा आता है नहीं है तो मैं उसके अपर जादा concentrate करूंगा specification में ज्यादा नहीं जाओंगा कि कौन सा driver है कौन सा driver भी यूज क्या है क्या है क्यों है क्योंकि technical specification से जादा फरक नहीं पड़ता क्यों कुछ चीज़े on paper काफी बढ़े परसंद है तो उनको यह बहुत पसंद आने वाले हैं और अगर थोड़ा specifically जानना चाहें अगर आपने कभी earpods use कर रहे हैं जो वाइड है अपल के तो यह लगबग उससे थोड़ा सा बैटर साउंड करते हैं उससे ज्यादा बेस है उससे ज्यादा अची sound है उससे थोड़ मिलते हैं क्योंकि wireless earphones में अच्छी sound देना as compared to wired ज्यादा मुश्किल है तो apple ने उससे बहुत बड़ा जॉब किया था यह और यह काफी बड़ा चीज है इसके अंदर तो यह मैं इसके अंदर सबसे बड़ा चीज माता हूं कि sound quality इसकी अच्छी है heavy bass नहीं है noise cancellation नहीं है वो स सब्सक्राइब करते हैं तो उसका solution मैंने यह निकाला है कि आप एक ear tip करके उसे असानी से कान में fit कर सकते हैं तो यह काफी comfortable है और इसका design भी काफी बढ़िया है initially तो लेखो लोगों ने बहुत roast किया था कि इनका design कितना अजीब सा है अलग-अलग से यह एरपोर्ट की तारे कार्ट दियूंए case करी करना पड़ेगा लेकिन यह इतना revolutionary था बेचे कभी आप Apple को लोग क्रिटिजाइज करते हैं कि वो दिखर नहीं आएगी और लंबे टाइम की बात करी रहे हैं तो बात करते हैं इसकी battery life काफी अच्छी है कि अगर आप को लंबे सफर पर जा रहे हैं तो असानी से यह चार चल जागा जैसे डेडड़ दो गंटा यह अलग से प्ले कर लेंगे और अगर आप इसे charging case में लगा सब्सक्राइब तो यह मेजर तीन चीज़े जो इसकी फिएवर में जाते हैं और जिसकी वजह से यह वान ऑफ दी बेस्ट वाइले एरफोंस हैं मार्किट में एपल के लिए अब बात करते हैं तो यह सबसे बड़े चीज लगते हैं कि आप इसे असानी से कैरी कर सकते हो मतलब यह आपके जीन्स की सबसे चोटी पॉकेट में भी फिट हो जाएंगे और अनाम से किसी भी बैग वगारा में आप इसे कैरी कर सकते हो और किसी भी तरीके से आपके कोई दिक्कत नहीं आएगी तो यह चीज़ के बात करता हूं जो लोगों जिसके लिए वीडियो देख को इशू नहीं आएगा चाहे आप कॉल लीजिए चाहे आप ऑफिस की मीटिंग कर रहे हैं तो किसी भी तरह की कोई दिकत नहीं आएगी तो खैर उसका में आपको सेंपल दिखा देता हूं तो यह है इसकी माइक की साउंड क्वालिटी कैसे आती है आप खुद जज़ कर सक करता है अब व्लॉगिंग के लिए कैसा रहता है मतला वगर आप वीडियो बना रहे हैं तो उसे माइक यूज कर तो कैसा रहता है वह किसी और दिन में टेस्ट आपको कर गताऊंगा लेकिन फिलाल मैं आपको दिखाना चाहता था कि इसका माइक काफी सुपर्ब साउंड कर करते हैं अब इससे कुछ लोग तो वीडियो के लिए भी यूज कर लेते हैं लेकि मुझे लगता है उसके लिए एक स्टरनल माइक जादा बढ़िया है लेकिन यह वह काम सदा देगा और मेरे असाब से काफी बढ़िया साउंड क्वारिटी है अगर इसकी माइक की बात करो नेक्स बात कर लेता है जो इसके अंदर सबसे बढ़े चीज है कि जो इसके फिशर के अंदर इन्होंने एच वन चिप दी है जिसकी वज़ज़ से यह बिल्कुल अराम से आपके आईफून के साथ पेर हो जाते हैं मतलब अगर आप आईफून के साथ इसे यूज कर रहे हो लेकि इनिशली एपल नहीं इंट्रडूस किया था तो यह सब फीचर भी इसके अंदर काफी बढ़िया है बाकि इसके अंदर और कोई खास ऐसा फीचर नहीं है जो मैं कहूं कि बहुत आउंस्टेंडिंग है जो मेजली जनल एक्स्पीरिस में आप यूज करो कि उसी फीच तो आपको एरपोर्ट्स 3 की तरफ या एरपोर्ट्स 2 की तरफ जाजे लेकिन ध्यान रखे वह ज्यादा महेंगे भी हैं तो मेरे असाब से एक एवरेज परसन के लिए यह मौर्दन सफिशेंट है और आपे इन्वेस्ट कर सकते हो बाकि जैसे मैंने बताया था कि एक नथि कर सकते हो तो अगर आपको पता चल जाएगा बाकि और यह एक बहुत बढ़िया है अगर आपके पार एरपोर्ट्स 2 भी है तो भी आप इसमें इन्वेस्ट कर लीजे क्योंकि आप जादा इने ही यूज कर रहें तो अगर आपका अबमन कर गया से खरीदने का तो दिस्क्र अगर आपका अभी भी कोई डाउट है इससे रिगार्डिंग तो आप कमेंड मुझे सकते हो मेरी इंस्टा कमेंड कर सकते हो और वहाँ पर फॉल्व भी कर सकते हो क्योंकि वह तो बिल्कुली फ्री है तो फिर यह था आज की वीडियो में तो होप आपको यह वीडियो अच तेसे विए बाई